ए लड़कियों को यहां से भक्ख्के मार के निकाला गया बाल कीच के निकाला गया है, यहां से युनिएवरसिटी कैंपश के अंदर में उसको लाया गया, तब पुलिस को यहां पे तब उसके पहले ही सारे पुलिस अथौरिटी आ चुके थे, गोलिया चल चुकी थी, more than 50 rounds were fired, 50 rounds से ओपर गोलिया चली है और यहाँ VC सर का कहना है कि 16 round गोलिया चली है और SP साहब ने साफ मना कर दिया है कि गोलिया चली ही नहीं है जिस समय 21 की रात को जब उसकी मौत का बारे में हम लोगों को पता चला उसके बाद यहाँ ambulance ने लाने से उसको मना कर दिया यहाँ पे VC सर का order से या फिर security के order से यह आया कि आपको ambulance को university campus के अंदर में नहीं लेके आना है जब हम लोगों को यह पता चला कि university के campus के अंदर नहीं लेके आना है तो हम लोग VC सर से बात करने के लिए 10 से 15 चातर वहाँ उनके दर्वाजे पे गए जब वहाँ गए तो वहाँ के जितने भी उनके security guard है उन्होंने बोला कि आप लोगों को उनसे मिलने की अनुमती नहीं है और जहां तक की बात है तो आपको उनसे कोई मिलने की वह सूचना नहीं मिलेगी हम लोगों ने associate DSW को phone किया कि सर ऐसी ऐसी बात है हम लोगों को मना किया जा रहा ambulance लाने के लिए लेकिन ambulance के बारे में उन्होंने बोला कि आप लोग यहां पे हम लोगों को इसके बारे में कोई सूचना नहीं है यह गलत बात है उसके बात से कोई वहां से उसके बात जब हमने उनके पिताजी को phone किया लेट अखिल साहु के पापा को तब हमें पता चला कि ना उन्होंने पुलिस को बताया ना उन्होंने ना कॉलेज के किसी ने उनके पुलिस ने उनको इनफॉर्म किया तो इस वज़े से उन्होंने बोला उन्होंने हम लोगों को बोला कि उसकी बॉड़ी को आप लोग तब तक सुरक्षित रखिए जब तक हम लोग वहां नहीं आते हैं उसके बाद उसी समय उन लोग के पेरेंट्स वहां से निकल गए वहां से आगे जब बढ यहां से सख्राइब आपने बारा मन या है कि यहां चीज के लिए यहां हम लोग यहां पढ़ने आए हैं यहां पे रात में 12 बजे 12 से एक बजे के बीच में एक WhatsApp पे मेसेज गिरा और की Office Order आया है by the order of Registrar कि आप आईए आप लोगों को सुभा कल 12 बजे यहां से निकलने का order दिया जाता है आप सभी लोगों को यहां से निश्कासित किया जाता है और साइन डाय लग चुका है उनिवर्सिटी में बिना ये सोचे समझे कि यहां पे लड़कियां भी रहती हैं यहां पे हर एक स्टेट से हर एक जगा से बिहार में बच्चे पढ़ने आते हैं उन सबों को एक बार में रात में 12 बजे निकाल दिया गया उसके बाद अगले दिन सुभा निकलने साड़े 12 बजे का निकलने का बात आ गया था लड़कियों को यहां से धक्के मार के निकाला गया बाल खीच के निकाला गया है यहां से उसके बाद फिर जब हम लोगों को यह सारी बाते पता चली ता हम लोगों ने उसके बाद भी इतने के बाद भी वीसी सर से बात करने की कोशिश की उसके बाद पता चलता है कि वीसी सर लोट नाया पता है दस दसाती गंशन में है। उनने से जाधा तर ऐस्पताल में थे ऐस्पताल लेके गए थे उसको ऐसे में कौन एक अपने चातर gate की मदद करना चाहेगा क्या आपने एक भी इन उसान लुई रुई करना चाहता ओरड़ी से शोष। से वहां पर अस्पताल में देखने के लिए 45 किलो मीटर दूर उसका बिना फॉर्स टेट के एक रूई रख़्ी ती सर पर एक रूई रूई का ऐसे रखके यहां से 45 किलो मिटर दूर भेज दिया गया दो यूनिट खून उसका अंबुलेंस में गिरा था लंसम चार यूनिट खून होता है इंसान के शरीर में दो यूनिट तो लंसम वहां ले जाते हुए ही बह गया इसका जिम्मेदार कौन है वहां पे जब हम पर आता है order कि 10 बच्चों पर अफाई आठ धाराएं लगी है आठ की नौ धाराएं बच्चों पर 307 तेरा धारा लगा है तेरा धारा बच्चों पर लगी है 307 के साथ अब उन बच्चों का क्या होगा future का हमारे माननिय राजिस्टार सार का यह कहना है लोकल न्यूज में हुंड हुने यह कहा है कि एक समेस्टर बच्चे लेट हो सकते हैं अल्रेडी हम लोग ट्राईमेस्टर पर चला है हम लोग का Department ट्राईमेस्टर बै चला है छे महिने की पढ़ाई तीन महिने में खतम हो रही है और अभी भी वो समेस्टर बंद हो जाएगा तो हम लोग कहां जाएंगे हम लोगों की फ्यूचर के साथ आज हमारे पास हमसे वही चीज छीना जा रहा है दोस्तों जो की हमारे पास है और उनके पास नहीं है हमारा समय हमा से बुरा काम हो सकता है जो कि विसी ने हम लोगों को reward दिया है इसको नहीं होने देंगे बस मेरा इतना कहना है कि अखिल साहू कि लाश के साथ जो मजाक हुआ है उस मजाक का जवाब कौन देगा उस मजाक का जवाब हमें चाहिए बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा बहुत-बह झाल झाल